Hello everyone, welcome to Global Online. So students, UGC ने एक बहुत ही अहम फैसला लिया है जिससे कि आप सभी ugc net उम्मीदवारों को बहुत ज्यादा फर्क पड़ सकता है। सो yes, क्या है ये डिसीजन, क्या है ये अहम फैसला जो कि यूजीसी ने लिया है? ये फैसला सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि असिस्टेंट प्रोफेसर बनने से रिलेटेड है। कुछ रूल्स यहाँ पे चेंज कर दिए गए हैं। ये रूल्स के बारे में आज इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। सो yes, ये जो भी इंफॉर्मेशन मैं आज आप लोगों को देने वाली हूँ ये बिल्कुल ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन है। यूजीसी ने जी न्यूज चैनल के माध्यम से ये जानकारी जो है सभी के साथ शेयर की है। तो क्या है ये जानकारी, इसको जानने के लिए आप लोग इस वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। ऑफिशियल साइट पे जाकर के मैं आपको सब कुछ आज यहाँ पे बताने वाली हूँ। इसी के साथ स्टूडेंट्स, आप सभी ugc net की तैयारी कर रहे हो, आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि 20 से 30 सितंबर के बीच में एग्जाम होने वाला है। सो, अब क्योंकि कम समय बाकी है, सो इस समय हमें चाहिए कि हम पेपर वन की बहुत अच्छे से तैयारी करें। इसका ये रीजन है क्योंकि एक तो पेपर वन कॉमन पेपर है सभी स्टूडेंट्स के लिए एंड ये बहुत ही ज्यादा स्कोरिंग होता है। पेपर वन की अच्छी प्रिपरेशन होगी तो आपका जेआरएफ और भी इजीली आप क्वालिफाई कर सकते हो। सो, इसकी प्रिपरेशन के लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आपके लिए लेकर आई है क्विक रिवीजन पीडीएफ। इस पीडीएफ की सबसे खास बात यह है कि अगर आप इंग्लिश या हिंदी किसी भी मीडियम में पेपर वन की तैयारी कर रहे हो, इस पीडीएफ में आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में क्वेश्चंस मिलेंगे। इसमें टोटल 2000 प्लस एमसीक्यूज हम आपको देते हैं जो कि सारे के सारे बिल्कुल अपडेटेड हैं। साथ ही इसमें पेपर वन की जितने भी एक्सपेक्टेड करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस हैं वो भी आपको मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम में एज इट इज पूछे जा सकते हैं। इसके साथ ही आपकी प्रिपरेशन को और बेहतर बनाने के लिए हमने इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी ऐड किए हैं। साथ ही most repeated and most expected questions भी हैं जो कि एज इट इज एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सो ये क्विक रिवीजन पीडीएफ इन 30 डेज में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। सो आपको करना क्या है, एग्जाम से पहले सिर्फ ये 2000 क्वेश्चंस का अगर आप ओवरव्यू ले लेते हो, एक से दो बार सिर्फ उसको पढ़ भी लेते हो विदाउट कॉन्सेप्ट्स को डिटेल में समझे, तो भी आप इसमें बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। इस चीज की आज मैं आपको गारंटी देती हूँ। सो, इस, इस पीडीएफ को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आपको व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट करना होगा एंड इसके लिए आपको फीस पे करनी होगी सिर्फ फाइव डबल नाइन। तो जल्दी से जल्दी आप लोग इसको ज्वाइन कर लीजिए। सो, अभी बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक पे जिस पे हम लोग बात करने वाले हैं यूजीसी के एक बहुत बड़े डिसीजन के बारे में जो कि उन्होंने असिस्टेंट प्रोफेसर बनने से रिलेटेड न्यूज चैनल के माध्यम से शेयर किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आज 24 अगस्त है। सो ये न्यूज जो है ये 23 अगस्त 2022 को दोपहर 1 बजे शेयर की गई थी इस चैनल पे। तो यहाँ पे क्या लिखा है हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। सो इधर लिखा है ugc net अब यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बनने के लिए नहीं होगी ugc net और डिग्री की जरूरत, इस तरह होगी सीधी नियुक्ति।
तो यहाँ पे उन्होंने रूल ही चेंज कर दिया। कहीं ना कहीं अब हम ये भी सोच सकते हैं कि आ, क्या अब ये ऐसा समय है कि ugc net की कोई वैल्यू ही नहीं है। तो देखते हैं आगे क्या इसमें बोला गया है। ugc net exam पिछले दिनों यूजीसी की हुई फाइव फाइव सिक्सटी बैठक में इस संबंध में एक महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है। इसके तहत ये तय किया गया है कि यूनिवर्सिटी एवं उच्च शिक्षण संस्थानों यानी कि हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जल्द ही एक नई श्रेणी के अंदर टीचर्स फैकल्टी भर्ती होंगे। तो नई नई एक पॉलिसी बनाई गई है टीचर्स जिसमें कि यहाँ पे भर्ती हो सकते हैं। ये नियुक्तियां प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस यानी कि पेशेवर प्रोफेसर योजना के अंडर होंगी। ठीक है, तो यहाँ पे प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के अंदर एक ये इस नाम की एक नई योजना बनाई गई है जिसके अंदर टीचर्स को इंक्लूड किया जाएगा, उनको भर्ती किया जाएगा। UGC new decision for university professor selection, इसमें लिखा है अभी तक किसी भी यूनिवर्सिटी में टीचिंग के लिए आवेदन का ugc net क्वालिफाइड होना बहुत जरूरी होता था, लेकिन आने वाले समय में ऐसा नहीं होगा। तो क्या अभी यूजीसी की वैल्यू खत्म है? हम लोग जो यूजीसी की तैयारी कर रहे हैं, ugc net की तैयारी कर रहे हैं, क्या वो वेस्ट है? ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो पहले तो स्टूडेंट्स आप मुझे ये बताइए कि आपको अभी तक जो आपने सुना उसको क्या लगता है, क्या यूजीसी ने ये सही डिसीजन लिया? इससे क्या ugc net exam की या सीएसआईआर net exam की वैल्यू कम हो जाएगी, हमारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी? तो आपको क्या लगता है, आपके इसमें क्या व्यूज हैं, वो मुझे कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। इसमें लिखा है भविष्य में ugc net क्वालिफिकेशन ना होने के बाद भी प्रोफेसर बन सकते हैं। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के पीछे पिछले सप्ताह हुई 560वीं बैठक में इस इस संबंध में एक फैसला लिया गया जिसमें ये तय किया गया था कि इन दोनों higher education system and universities में नई श्रेणी के अंदर पेशेवर प्रोफेसर जो हैं वो रखे जा सकते हैं। अब देखते हैं कि किस बेसिस पे फिर इसके अंडर सिलेक्शन होने वाला है। सो यहाँ पे बोला है रिपोर्ट के मुताबिक आयोग आयोग के इस आयोग की इस योजना के अंदर इंजीनियरिंग, विज्ञान, मीडिया, साहित्य, उद्यमिता, सामाजिक विज्ञान, ललित कला, लोक सेवा, सशस्त्र बल आदि क्षेत्रों में एक्सपर्ट्स इन कैटेगरी की भर्ती के लिए पात्र होंगे। इसमें कहा गया है कि जो कैंडिडेट विशिष्ट प्रोफेशन में जुड़े हों या उनका एक्सपीरियंस कम से कम पंद्रह साल का हो, ऐसे लोग प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस श्रेणी के लिए योग्य होंगे, भले ही ये लोग नेट क्वालिफाइड ना हो। तो देखो यहाँ पे इन्होंने ये पूरी न्यूज शेयर की है एंड अब ऐसा लगता है कि बहुत ही अच्छा एक डिसीजन यूजीसी ने लिया है कि अगर कुछ ऐसे लोग हैं जो कि प्रोफेशनल कोर्सेज पढ़ा रहे हैं, पंद्रह साल या पंद्रह साल से ज्यादा का उनके पास एक्सपीरियंस है, मिनिमम फिफ्टीन इयर्स यहाँ पे बोला गया है, इतना एक्सपीरियंस है उनके पास टीचिंग का, तो वो directly without ugc net qualify किए वो डायरेक्टली प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के अंदर जो है यूनिवर्सिटी में, government university, government higher education institutions में जाकर के पढ़ा सकते हैं। सो, अगर आपके जान पहचान में भी कोई ऐसे टीचर्स हैं जो कि अभी तक प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में पढ़ा रहे हैं, बहुत सालों का उनके पास एक्सपीरियंस है, तो आप उनको ज़रूर ये न्यूज़ शेयर कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा अच्छा ये एक डिसीजन यूजीसी ने लिया है। हालांकि अभी तक ये इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है, सिर्फ डिसीजन लिया गया है, इसके बारे में बात हुई है। जब भी ये इम्प्लीमेंट होगा हमारे चैनल के माध्यम से आपको पता चल जाएगा। अब यहाँ पे बताया गया है कितना होगा सर्विस का टाइम। अच्छा, तो यहाँ पे ये नहीं है कि लाइफ टाइम इस तरह से प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस में काम कर सकते हैं, कुछ कुछ टाइम के लिए ही ये स्कीम चली है। इसमें बताया गया है कि इस नई योजना में चुने गए लोगों को शुरुआत में इन पदों पर एक वर्ष के लिए तैनात किया जाएगा। वेरी बैड डिसीजन, सिर्फ एक वर्ष के लिए तैनात किया जाएगा तो कौन प्रोफेसर ऐसे होंगे जो कि अपनी पुरानी जॉब छोड़ करके सिर्फ एक साल के लिए आएंगे। इस टाइम पीरियड के बाद मूल्यांकन किया जाएगा, इसमें पास होने वालों को आगे सर्विस जारी रखने का ऑफर मिल सकता है। हालांकि इन पदों पर तीन साल से ज्यादा की तैनाती नहीं होगी। अगर बहुत जरूरी होता है तो भी इसे सिर्फ एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। So this is very bad decision. तो यहाँ पे एक साल के लिए पहले आपकी भर्ती होगी, फिर आपको इवेल्युएट किया जाएगा। अगर आपका ओवरऑल रिजल्ट पसंद आता है तो मैक्सिमम आपको थ्री इयर्स के लिए आपका ये जो है इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा एंड उसके बाद आप लोगों की पुरानी जॉब तो आप छोड़ ही चुके होंगे, नई जॉब भी आपकी चली जाएगी। सो, ये बहुत बैड डिसीजन है। तो अभी मैं बोल रही थी कि इसको शेयर कीजिएगा, मैं बोल रही हूँ इसको शेयर मत कीजिएगा, राइट, क्योंकि ये इतना ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं है। अब आप बोलोगे कि यहाँ पे अगर इम्पोर्टेंट नहीं है तो मैं क्यों आपके लिए ये न्यूज़ लेकर आई। तो मैं ये भी बता दूं कि एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि यूजीसी ने एक नई स्कीम लॉन्च की है प्रोफेसर्स के लिए। उस स्कीम का नाम क्या है? उस स्कीम का नाम है प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस। सो इसके बारे में आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जानकारी होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? क्योंकि आपको पता है कि ugc net पेपर वन में एक यूनिट है हायर एजुकेशन, जिसमें कि करंट अफेयर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसमें ये पूरी चीजें पूछी जा सकती हैं, चांसेस थोड़े बहुत हैं। कैसे होगा चयन? सो इस आ, नए नियम के अंदर प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के लिए किसी को चुनने का अधिकार कुलपति या निदेशक का होगा। ओके, सो जिस भी यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर रहे हो तो वहां के कुलपति और निदेशक का ही, डायरेक्टर और जो कुलपति होते हैं, चेयरमैन होते हैं, उन्हीं का ये डिसीजन हो सकता है। वो सब्जेक्ट वाइज एक्सपर्ट से नॉमिनेशन मांगेंगे। इसके बाद चयन समिति इन पर विचार करेगी। समिति में उच्च शिक्षण संस्थानों के दो विशिष्ट प्रोसेसर, वरिष्ठ प्रोसेसर, प्रोफेसर और एक मशहूर बाहरी सदस्य शामिल होंगे। सो ये रहा यहाँ पे जिस तरह से आपका सिलेक्शन होगा वो पूरा प्रोसेस, ठीक है।
सो, इसी के साथ स्टूडेंट्स अभी वापस इसी मुद्दे पे आते हैं कि ugc net की तैयारी कीजिए, परमानेंट जॉब यही आपको दिलवाएगा। सो ugc net पेपर 2 की तैयारी बहुत अच्छे से आपको करनी है। ये एक तो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट है, दूसरा कि ये 200 नंबर का पेपर होता है, तो आपको इसमें बहुत अच्छे से पढ़ने की जरूरत है। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप किस लेवल का एग्जाम दे रहे हो एंड आपको उस अकॉर्डिंग पढ़ना है। सो, आपके लिए ग्लोबल ऑनलाइन के लिए, ग्लोबल ऑनलाइन की टीम कंप्लीट स्टडी मटेरियल लेकर आई है, वो भी 100% गारंटी के साथ। ये स्टडी मटेरियल बिल्कुल अपडेटेड है, बिल्कुल जो latest and most repeated topics होते हैं वो भी इसमें हमने इंक्लूड किए हैं। इसमें आपको मिलेंगे full syllabus notes and most expected MCQs. So ये आपकी प्रिपरेशन में 1 मंथ प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। हमारे प्रीवियस बैच के बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सिर्फ इसी के बेसिस पे अपना जेआरएफ क्वालिफाई किया था 1 मंथ के अंदर। सो, आपके सामने टोटल 20 सब्जेक्ट्स की लिस्ट आप देख सकते हो। इसमें से जो भी आपका पेपर 2 का सब्जेक्ट है उसको सेलेक्ट कीजिए एंड स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट कीजिए। कांटेक्ट करते ही आपको 15 से 20 मिनट में ये स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। एंड सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि आप इसको लाइफ टाइम यूज कर सकते हो एंड और भी कोई टीचिंग एग्जाम अगर आप दे रहे हो तो उसमें भी आपकी बहुत हेल्प करेगा। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ और सिर्फ 1500 रुपीज। तो जल्दी से आप इसको ज्वाइन कीजिए एंड 30 डेज में अपने जेआरएफ का ड्रीम पूरा कीजिए। So thank you so much for watching this video and I wish you all the best. So आपको कोई भी पेपर 1 या पेपर 2 के कोर्सेज के लिए जानकारी चाहिए तो इस नंबर पर आप कांटेक्ट जरूर कीजिएगा। So thank you.